सावन के महीने के कई सिग्निफिकेंसेज हैं। आध्यात्मिक पर्सपेक्टिव से यह महीना शिव जी के आराधना के लिए समर्पित होता है। कपल्स के लिए यह महीना प्यार का महीना होता है। कृषि प्रेमियों के चेहरे पर सावन की बूंदें मुस्कान लाती हैं, लेकिन यही बूंदें शहरी बाशिंदों के लिए अभिशाप बनकर सामने आती हैं। चाहे बात मुंबई फ्लड 2017 की हो या फिर केरला फ्लड 2018, हैदराबाद फ्लड 2020, बेंगलुरु फ्लड 2022 या फिर दिल्ली फ्लड 2003 क्यों न हो। यह आम जनजीवन को एडवर्सली इफेक्ट करता है। ये सारे इवेंट्स कुछ वाजिब सवालों को जन्म देती हैं। पहला, आखिर इंडिया के सिटीज फ्रीक्वेंट फ्लड को क्यों विटनेस करते हैं? दूसरा, लोगों से लेकर सरकार तक को प्रभावित किस तरह से करते हैं? तीसरा, कौन-कौन से स्टेप्स लेने चाहिए ताकि इससे निजात पाया जा सके? नमस्कार दोस्तों, welcome back to decoding world affairs. मैं हूं Gaurav Singh. सबसे पहले हम लोग इसके पहले पिलर की बात करते हैं। Why do Indian cities witness frequent flood? First, census 2011 के मुताबिक urban population has gone up from 17.3% in 1951 to 13.2% in 2011। इसके पीछे लॉजिक साफ है। सेकेंड फाइव ईयर प्लान ने हेवी इंडस्ट्रीज को पुश किया, जो शहरों में इंडस्ट्रीज का आधार बना। 1991 के इकोनॉमिक रिफॉर्म के बाद इसकी पेस और बढ़ गई। शायद यही कारण है कि यूएन की रिपोर्ट दावा करती है कि भारत की शहरी आबादी 2030 तक 40% हो जाएगी। अफसोस की बात यह है कि जिस पेस से अर्बनाइजेशन बढ़ा, उसी पेस से प्लानिंग नहीं हुई। यह इंक्रोचमेंट को बढ़ावा देता है। टाइम्स ऑफ इंडिया के रिपोर्ट के मुताबिक लगभग 875 एकड़ लेक्स बेंगलोर में एनक्रोच्ड हुए हैं। शायद यही कारण है कि शहर मानसून रेन को झेल नहीं पाता है। सेकंड, ज्यादातर भारत के शहरें ओल्ड रेलिक्स पे बने हुए हैं, इसमें कोई रेडिकल चेंजेस नहीं हुए, लेकिन पॉपुलेशन लगातार शहरों की तरफ बढ़ा है, इसलिए पुराने नाले बढ़ती पॉपुलेशन के लोड को झेल पाने में असमर्थ है। उदाहरण के लिए मान लीजिए कि 1951 में शहर के जो भी पॉपुलेशन थे उसके लिए नाले की चौड़ाई एक्स थी। समय के साथ लोग बढ़े, पानी का खपत बढ़ा, लेकिन नाले की चौड़ाई बढ़ाने की जगह एनक्रोचमेंट की वजह से और कम होती चली गई ताकि लोगों को इधर बसाया जा सके। यही कारण है कि मानसून का पानी रिजर्वर के जगह रोड पर दिखाई देता है। थर्ड, आज़ादी के पहले भारत की कॉटेज इंडस्ट्री फल फूल रही थी। इंडस वैली के टाइम से भारत में शहर इकोनॉमिक एक्टिविटीज के केंद्र रहे हैं। सबसेक्वेंटली अंग्रेज भारत आते हैं और इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन को सक्सेसफुल बनाने के लिए भारत के इंडस्ट्रियल बेस को खत्म करते हैं। धीरे धीरे लोग शहर से गांव की तरफ बढ़ने लगते हैं और शहर भी कम पॉपुलेशन वाले लोगों की तरफ ढलती चली जाती है।
आज़ादी के बाद हम लोगों ने all of the sudden heavy industries की तरफ अपना कदम रखा, इसलिए इंडस्ट्रियल ट्रांजिशन स्मूथ नहीं हो पाया। कॉन्सिक्वेंटली अर्बनाइजेशन और अर्बन डेवलपमेंट के बीच जो अंतर था वो निरंतर बढ़ता चला गया। इस स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम का नतीजा अब यह हो रहा है कि हमारे सिटीज मानसून की बारिश झेलने में सक्षम नहीं रहे हैं। यहाँ पर एक वाजिब सवाल खड़ा होता है, पुराने शहरों की तो बात समझ आती है, लेकिन गुरुग्राम जैसे नए शहर क्यों डूब रहे हैं? उत्तर है करप्शन। करप्शन एक बड़ा कारण रहा है। School of planning and architecture के चेयरपर्सन अमोघ गुप्ता कहते हैं कि ब्यूरोक्रेटिक लूप होल्स की वजह से हम लोग जो स्कूल कॉलेजेस में टाउन प्लानिंग के रिगार्डिंग पढ़ते हैं उसे रेप्लिकेट नहीं कर पाते। वो कैसे? क्योंकि real sector largely black money को व्हाइट करने के लिए भी जानी जाती है। किसी प्रॉपर्टी के खरीद फरोख्त में मानो सौ रुपए का रियल ट्रांसफर होता है तो कागज पे महज बीस से तीस रुपए दिखाए जाते हैं ताकि टैक्स की चोरी की जा सके। इसकी वजह से इकोलॉजी दरकिनार हो जाता है। रियल एस्टेट बिजनेसमैन, ब्यूरोक्रेट्स और पॉलिटिशियन के नेक्सस धीरे धीरे वाटर रिजर्वर को भरना शुरू करता है ताकि वहां पर ऊंची ऊंची इमारतें बना सके। जब मानसून में बारिश होती है तो पानी अपना जगह रोड पर बनाता है, जिसे हम लोग फ्लड कहते हैं। इसके अलावा नासा की एक स्टडी कहती है कि अर्बन हीट आइलैंड की वजह से अर्बन एरिया में रेनफॉल बढ़ जाती है, जिससे फ्लड की स्थिति क्रिएट हो जाती है। यहाँ पर एक प्रश्न उठता है, अर्बन हीट आइलैंड क्या है? कंक्रीट के घर, रोड, बिल्डिंग ईटीसी बनने की वजह से हीट रिफ्लेक्ट करना शुरू कर देता है। ऐसे में जब भी रेन बियरिंग क्लाउड शहर के पास होती है तो हॉट एयर उस क्लाउड को और ऊपर की ओर पुश करता है, जिससे लोकलाइज और इंटेंसिफाइड रेनफॉल होती है। यह हीट आईटी इंडस्ट्रीज की वजह से और बढ़ जाता है। कैस्पर स्काई एस्टिमेट करता है कि लगभग 75% डाटा सेंटर की इलेक्ट्रिसिटी वेस्ट हीट में तब्दील हो जाती है। अर्बन हीट आइलैंड के अलावा हमारा रिलेशनशिप नेचर के साथ एब्यूजिव रहा है। लोग पैकेट फूड खाकर डस्टबिन की जगह रोड पर फेंक देते हैं। इंडस्ट्रीज बिना ट्रीटमेंट वेस्ट को नदी में बहा देती है। इसकी वजह से ड्रेनेज सिस्टम चोक हो जाता है। हमारी एडमिनिस्ट्रेटिव खामियां ये है कि प्रत्येक मानसून से पहले हमें ड्रेनेज सिस्टम की सफाई करनी चाहिए, जो कि हम लोग नहीं करते हैं। जब बाढ़ आ जाता है तब कर्मचारियों की छुट्टियां कैंसिल करके काम पर लगा देते हैं। इसके अलावा वाटर बॉडीज का एनक्रोचमेंट काफी लंबे समय से हो रहा है। एक एनवायरमेंटलिस्ट थे अनुपम मिश्र, जो कि हिंदी कवि भवानी प्रसाद मिश्र के बेटे थे। वे अपनी किताब आज भी तालाब खड़े हैं में लिखते हैं कि लाल किले के सामने डिग्गी बनी थी, जो कि अब पूरी तरह से गायब है। यह फोटो मैंने उन्हीं की किताब से लगाया है। आज जब भी मानसून की बारिश होती है तो पानी अपने जगह को रिक्लेम करता है, जैसा कि इस फोटो में आपको दिख रहा है। अब चलते हैं इसके दूसरे पिलर की तरफ, ये कैसे लोगों से सरकार तक को प्रभावित करती है।
पहला, loss of human life equal to loss of human capital. वर्षों लग जाते हैं लोगों को शिक्षित और स्किल्ड करने में। ऐसे में लोगों का किसी भी कारण असमय मरना हमारे ह्यूमन कैपिटल की क्षति है। यह यूटिलिटेरियन अप्रोच है। इंडिया टुडे के एक रिपोर्ट के मुताबिक पिछले दशक में लगभग 1500 लोग हर साल फ्लड की वजह से मर रहे हैं। सेकेंड, फ्लड की वजह से road, buildings, infrastructure ETC damage होती हैं। इसके दो पक्ष हो सकते हैं। एक पक्ष यह कहता है कि इससे रिसोर्स वेस्ट होंगे, जबकि दूसरा पक्ष यह कहता है कि शायद इससे इकोनॉमिक एक्टिविटीज के लिए स्पेस क्रिएट होगा, जिससे लोगों को जॉब्स मिलेंगे रिक्रिएशन के दौरान। थर्ड, फ्लड की वजह से सर्विसेज डिस्टर्ब होती हैं। शहर दूध, सब्जी, पानी इत्यादि के लिए अपने एडजॉइनिंग रीजन पर डिपेंड रहता है। बाढ़ की स्थिति में यह सब सेवाएँ डिस्टर्ब होती हैं, जिससे लोगों को असुविधाएँ होती हैं। फोर्थ, वाटर लॉगिंग की वजह से water borne disease like malaria की संभावना बढ़ जाती है। सबसे ज्यादा स्लम एरिया और गरीब लोग इसके चपेट में आते हैं। फिफ्थ, इसके साथ इकोनॉमिक लॉस भी होता है। लोग ऑफिस नहीं जा पाते, इकोनॉमिक एक्टिविटीज में हिस्सा नहीं ले पाते। इसका असर कमिटमेंट्स पर पड़ता है, जो कि इंटरनेशनल मार्केट में भारत को कम कॉम्पिटेटिव बनाता है। इसके अलावा पेड़ पौधे बायोडाइवर्सिटी को भी निगेटिव रूप से प्रभावित करता है। लोगों पर अपने परिचित को खोने और अपने प्रॉपर्टी के लॉस का भी एक कहीं ना कहीं साइकोलॉजिकल इंपैक्ट रहता है। अब चलते हैं अंतिम पिलर की तरफ। इससे छुटकारा कैसे पाया जा सकता है? जैसा कि यूएन रिपोर्ट एस्टिमेट करता है कि 2030 तक भारत की 40% जनसंख्या शहरों में होगी, इसलिए हमें एक रियलिस्टिक लॉन्ग टर्म प्लान पर काम करना चाहिए। उदाहरण के लिए हमें बिल्डिंग के वर्टिकल एक्सपेंशन की जगह हॉरिजॉन्टल एक्सपेंशन पर बल देना चाहिए, जिससे शहरों पर दबाव कम किया जा सके। इसके अलावा हमें रीजनल डेवलपमेंट पर भी काम करना चाहिए, ताकि सोर्स रीजन जैसे बिहार, झारखंड जैसे स्टेट्स में एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी क्रिएट कर सके और माइग्रेशन को कंट्रोल कर सके। इसके अलावा रेसिडेंशियल और कमर्शियल एरियाज में रेन वाटर हार्वेस्टिंग पर फोकस करनी चाहिए। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि छत से ऐसे पानी टैंक में इकट्ठा किया जा सके। इसके अलावा साथ ही हमें ना सिर्फ लॉस्ट हुए वाटर बॉडीज को रिस्टोर करना चाहिए, बल्कि पॉपुलेशन के प्रोपोर्शन में नए वाटर बॉडीज को भी क्रिएट करना चाहिए। उदाहरण के लिए शहर के हर सेक्टर में पार्क बनाए जाते हैं, ठीक वैसे ही हर सेक्टर में वाटर बॉडीज बनाए जाने चाहिए। इस वाटर बॉडीज को रोड के ड्रेनेज सिस्टम से लिंक किया जाना चाहिए, ताकि एक्स्ट्रा पानी मानसून के समय उस आर्टिफिशियल ड्रेनेज में चला जाए और बाढ़ की स्थिति क्रिएट ना हो। एडिशनली हमें ग्रीन बिल्डिंग्स में इन्वेस्ट करना चाहिए। उदाहरण के लिए कनाडा बिल्डिंग्स पर हरे पेड़ पौधे लगाने के लिए मोटिवेट करता है। इससे अर्बन हीट आइलैंड कम होगा और रेन यूनिफॉर्मली हर जगह पे होगी, रैदर दैन एक ही जगह पे इंटेंस होने की, जिससे कि फ्लड की स्थिति क्रिएट हो जाती थी।
साथ ही रोड के साइड वाले एरिया को कंक्रीट से नहीं बनाना चाहिए ताकि पानी नीचे परकोलेट हो पाए। इसके अलावा मियावाकी मेथड को यूज करके अर्बन फॉरेस्ट्री को भी प्रमोट किया जाना चाहिए ताकि अर्बन हीट आइलैंड को कम किया जा सके और फ्लड जैसी स्थिति से निजात पाया जा सके। Thank you so much for watching this video. To get pdf of this discussion, you can visit my Telegram channel given in the description below. As Dr. Ambedkar rightly says that an idea needs propagation as much as a plant needs watering, otherwise both will wither and die. Therefore, it is your duty to like, share and subscribe this channel. Quality contents are in line for you. We will meet shortly with a new topic. Since then, God bless you all.